हेलो ट्रेडर्स, मेरा नाम है शुभम और स्वागत करूंगा आप सभी का हमारे चैनल Shubh Kadam में। तो दोस्तों, ये एक एजुकेशनल वीडियो होने वाला है, ये एक फिबोनाची रिलेटेड वीडियो होगा। और जब भी मैं मार्केट एनालिसिस का वीडियो डालता हूँ या फिर कोई स्विंग ट्रेडिंग का एनालिसिस का वीडियो डालता हूँ और वहाँ पर अगर मैं फिबोनाची टूल यूज कर रहा हूँ तो उस वीडियो के नीचे मुझे कुछ बेसिक तीन क्वेश्चंस हमेशा मिलते ही है कमेंट सेक्शन में। वो तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का यहाँ पर मैं आंसर करने जा रहा हूँ। एक बहुत ही अच्छी लर्निंग मिलेगी आप लोगों को। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर बनता है कि फिबोनाची एक्सटेंशन टूल और Fibonacci trend based extension tool, इन दो टूल्स के बीच में क्या डिफरेंस है और कौन सा टूल हमें कब यूज करना चाहिए। अभी वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ, अगर आपको फिबोनाची का कुछ भी नॉलेज नहीं है कि ये टूल क्या होता है, किस तरीके से हम इसे ट्रेडिंग में यूज करते हैं, तो ऑलरेडी मैंने इस टॉपिक के ऊपर पूरी वीडियो सीरीज बना के रखी है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा यहाँ पर आई बटन पे लिंक आ रहा होगा, वहां पर टैप करके वो पूरी वीडियो सीरीज देख लीजिएगा। अदरवाइज ये सारे एडवांस कंसेप्ट होने वाले, आपको यहाँ पर कुछ भी समझ में नहीं आएगा। और जो लोग देखने वाले, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिएगा। तो सिंपल, अगर हम यहाँ पर, अ, ट्रेडिंग व्यू के टूल बॉक्स में आएंगे तो आपको यहाँ पर फिबोनाची रिलेटेड बहुत सारे टूल्स दिखाई देंगे, बट ऑब्वियसली हम यहाँ पर दो तीन टूल्स ही यूज करते हैं। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है Fibonacci retracement. अगर ये Fibonacci retracement का टूल हम यहाँ पर सिलेक्ट करें तो इसी में हमें यहाँ पर ये एक्सटेंशन लेवल्स भी देखने को मिलते हैं, जो कि है 1.272, 1.6 मिनट, ये लेवल्स हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो इसे भी हम एक्सटेंशन लेवल्स बोलते हैं। प्लस अगर आप यहाँ पर इसी टूल बॉक्स में यहाँ पर ट्रेंड बेस्ड फिबोनाची एक्सटेंशन, ये भी टूल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो क्या डिफरेंस है ये दो टूल्स के बीच में और कौन सा टूल हमें कब यूज करना चाहिए, तो ये कंसेप्ट समझाने के लिए यहाँ पर मैं प्राइस स्विंग को यहाँ पर ड्रॉ करता हूँ। जैसे कि प्राइस एक इंपल्स मूव लगाती है, देन प्राइस एक रिट्रेसमेंट ले रही है और यहाँ पर से प्राइस अपना फिर से प्रीवियस स्विंग हाई ब्रेक करके ऊपर चल रही होती है। तो इस वाले कंडीशन में सिंपल हम क्या कर रहे होते हैं, जैसे ये अपना प्रीवियस स्विंग हाई यहाँ पर से ब्रेकआउट करेगा, इस ब्रेकआउट पे हम यहाँ पर बाइंग की पोजीशंस ले लेते हैं और हमें यहाँ पर टारगेट्स चाहिए होते हैं कि जहां पर से प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है और बड़े प्लेयर के साथ में हम भी यहाँ पर प्रॉफिट अपनी बुकिंग कर सके, ताकि अगर प्राइस नीचे आएगा तो हमें यहाँ पर छोटे प्रॉफिट में या फिर लॉस में निकलना ना पड़े। तो सिंपल उस वाले कंडीशन में हम क्या करते हैं, ये जो यहाँ पर पुल बैक लगाया, आप यहाँ पर देख सकते हो कि इस वाले पॉइंट से इस वाले पॉइंट तक यहाँ पर एक प्राइस ने पुल बैक लिया है, इससे फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगाते और वो जो लेवल्स हमें यहाँ पर मिलेंगे वो प्रॉफिट बुकिंग के लेवल्स मिलेंगे, जहां पर हम हमारे टारगेट्स डिसाइड कर सकते हैं। क्यों यहाँ पर से डायरेक्टली रिवर्सल की हम एक्सपेक्टेशन नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे? अगर आप यहाँ पर देखोगे तो प्राइस ने एक बहुत ही अच्छा इंपल्स मूव लगाया। ये इंपल्स मूव है, ये एक हम बोल सकते हैं कि एक बड़ा इंपल्स मूव है। उसके बाद में एक छोटा सा रिट्रेसमेंट आया, उसके बाद में और एक बड़ा इंपल्स मूव आ सकता है। तो इस पॉइंट से फिर से ये रिवर्स करेगा, तो वो अगर पॉइंट फाइंड करना होगा ना तो हम फिबोनाची ट्रेंड बेस एक्सटेंशन यूज करने वाले। अदरवाइज अगर आप यहाँ पर देखोगे तो प्राइस यहाँ पर ट्रेड कर रहा है और इस स्विंग को हम Fibonacci trend base extension draw करके कुछ फायदा नहीं होगा। अगर मैं आपको यहाँ पर ड्रॉ करके भी दिखाऊं तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये लो, देन ये हाई, देन फिर से ये लो। प्राइस यहाँ पर ट्रेड कर रही है और प्राइस यहाँ तक जाने तक हमारे पास इतना पेशेंस भी नहीं होता और इतने बड़े टारगेट्स हम ऑब्वियसली प्लान भी नहीं करते। हम क्या करते, छोटे छोटे first target, second target, third target, इस तरीके से टारगेट्स के ऊपर काम करना चाहते हैं। तो डायरेक्टली हम यहाँ पर फिबोनाची ट्रेंड बेस एक्सटेंशन का टूल यूज नहीं कर सकते। उसके लिए हमें क्या करना है, Fibonacci retracement का टूल लेना है और इसी में थोड़े से मैंने मॉडिफिकेशंस करके रखे, settings करके रखे। उस सेटिंग का वीडियो अगर चाहिए होगा तो यहाँ पर आई बटन पे आ जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर ये जो पुल बैक लगा है इसे सिंपल मैं टॉप से लेके बॉटम तक लगा देता हूँ और आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये 1.272 हो गया हमारा, ये 1.618 हो गया, ये वन, अ, 2.272 हो गया। ये मेरे लिए टारगेट्स के काम करेंगे। तो यहाँ पर से आपको एक सिंपल बात पता चल गई होगी कि हम फिबोनाची सिंपल एक्सटेंशन कब यूज करेंगे, जो रिट्रेसमेंट टूल में आता है, कब, जब प्राइस एक बहुत ही बड़ा इंपल्स मूव के बाद में एक छोटा सा रिट्रेसमेंट ले रहा है, देन अपने प्रीवियस स्विंग हाई का यहाँ पर से ब्रेकआउट कर रहा है, तो ऊपर के जो प्रॉफिट बुकिंग के लेवल्स होंगे वो अगर आपको फाइंड करने हैं तो आप प्रीवियस स्विंग को यहाँ पर फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगा सकते और वो लेवल्स फाइंड कर सकते हैं। बट अगर आपको रिवर्सल फाइंड करना है तो उस वाले कंडीशन में आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर आके फिबोनाची ट्रेंड बेस्ड एक्सटेंशन का टूल लेना है और इस वाले स्विंग को कुछ इस तरीके से लगा देना है। और आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये वन करके लेवल यहाँ पर आ रहा है, तो प्राइस यहाँ तक जा सकती है और जब यहाँ पर जाएगी तब हम ये पुल बैक के लिए प्लान कर सकते हैं, ठीक है ना। बट बहुत बार ऐसा होता है कि इतने बड़े इंपल्स मूव के बाद प्राइस यहाँ पर आती भी नहीं है, प्राइस यहीं पर हो जाए, इसी वजह से ये एक्सटेंशन टूल हम यूज करते हैं। तो ये डिफरेंस आपको पता चल गया होगा, अगर नहीं पता चला है तो फिर से ये वीडियो का सेक्शन देख लीजिएगा, आपका क्लियर हो जाएगा। और यहाँ पर मैं और एक बात ऐड करना चाहता हूँ कि सिंपल अगर प्राइस छोटा इंपल्स मूव और 0.618, 0.5 तक अगर पुल बैक ले रहा होगा तो इस वाले कंडीशन में मैं फिबोनाची एक्सटेंशन से ज्यादा फिर ट्रेंड बेस एक्सटेंशन पे रिलाई करता हूँ, क्योंकि यहाँ पर ये टूल बहुत ही अच्छे से काम करेगा कि एक छोटा सा इंपल्स मूव है, उसके बाद में 0.618 या फिर 5 तक ये 50% रिट्रेस कर रहा है, देन अगर आप यहाँ पर देखोगे तो फिर से 1 तक जाएगा, यहाँ पर से प्राइस फिर से नीचे आएगा, देन फिर से हम इस वाले, अ, नेक्स्ट ट्रेंड को हम यहाँ पर फिबोनाची ट्रेंड बेस एक्सटेंशन का टूल लगा सकते हैं। इस वाले कंडीशन में मैं फिबोनाची ट्रेंड बेस एक्सटेंशन के ऊपर रिलाई कर सकता हूँ। यहाँ पर वो एज ए टारगेट्स के भी काम करेंगे और यहाँ पर से हमें ये रिवर्सल पॉइंट भी पता चलेगा। बट जब ये इंपल्स मूव बहुत बड़े हो जाते हैं ना, तो उस वाले कंडीशन में हम ज़्यादा फिबोनाची ट्रेंड बेस एक्सटेंशन के ऊपर रिलाई नहीं कर सकते, क्योंकि कुछ गारंटी नहीं होती कि अगर ये प्रीवियस स्विंग हाई यहाँ पर से ब्रेकआउट हो जाएगा ना, तो प्राइस इतना ही ट्रैवल करेगा, प्राइस बीच में से ही रिवर्सल ले सकता है। तो उस वाले कंडीशन में एटलीस्ट हमारा फर्स्ट सेकेंड टारगेट हिट होना चाहिए ताकि हम थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी यहाँ पर बुक कर सके। तो ऑब्वियसली आपको यहाँ पर से डिफरेंस पता चल गया होगा। अभी हम यहाँ पर से नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन एकदम सिंपल है, जब मार्केट एक रेंज बाउंड कंडीशन में होगा या फिर कंसोलिडेट कर रहा होगा, क्या हमें तब फिबोनाची के टूल्स यहाँ पर अप्लाई करने चाहिए और फिबोनाची के टूल्स रिलेटेड ट्रेडिंग करनी चाहिए? तो यहाँ पर मैं स्ट्रिक्टली बताना चाहता हूँ कि जब भी प्राइस यहाँ पर इस तरीके के कंसोलिडेशन में चल रही होगी या फिर रेंज बाउंड मार्केट में होगी, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये बैंक निफ्टी का 15 मिनट का रिसेंट का ही चार्ट है, और जो भी लोग यहाँ पर आ, मेरे रेगुलर एनालिसिस वीडियो देखते हैं उनको पता होगा, जब तक प्राइस इस जोन में ट्रेड कर रहा था मैं अपने व्यूवर्स को सिंपल बता रहा था कि हमें यहाँ पर ट्रेडिंग अवॉइड करनी है। लगभग मैं हर एक वीडियो में फिबोनाची का यूज करता हूँ, बट जब ये मार्केट इस रेंज बाउंड कंडीशन में था, एक बार भी मैंने यहाँ पर किसी भी स्विंग को फिबोनाची नहीं लगाया, क्योंकि फिबोनाची सिर्फ जब मार्केट एक ट्रेंड में चल रहा होगा, चाहे वो अप ट्रेंड हो या फिर वो डाउन ट्रेंड हो, तभी ये बहुत ही अच्छे से काम करता है। अदरवाइज जब भी इस तरीके का यहाँ पर साइडवेज मार्केट होता है या फिर रेंज बाउंड मार्केट होता है, यहाँ पर फिबोनाची थोड़ा भी अच्छे से काम नहीं करता है। और जब अगर आप यहाँ पर देखोगे, जब ये रेंज बाउंड मार्केट को, ये चैनल को यहाँ पर से प्राइस ने ब्रेकआउट कर दिया, तब ऑब्वियसली मैंने यहाँ पर फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल का यूज किया था और यहाँ पर से बहुत ही अच्छे ट्रेड्स भी बने। आप यहाँ पर देख सकते हो कि 1.618 प्राइस यहाँ यहीं पर से रिजेक्ट हुआ था, 1.272 प्राइस यहाँ पर सपोर्ट भी ले रहा था। तो ये लेवल्स यहाँ पर बहुत ही अच्छे काम करते हैं जब मार्केट ट्रेंड में होगा, एक ट्रेंड में चल रहा होगा। बट अगर ये कंसोलिडेशन में है तब हमें पूरा फिबोनाची को यूज करना अवॉइड करना है। और तीसरा जो क्वेश्चन है, क्या हमें विक्स को कंसिडर करना चाहिए जब हम फिबोनाची को ड्रॉ कर रहे हो? तो मैं आपको सिंपल बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर हमें विक्स को कंसिडर करना चाहिए, बॉडी को कंसिडर करना चाहिए। सारी पॉइंट्स आप अपने माइंड से निकाल दो। जो भी प्राइस ने हाई लगाया एंड लो लगाया उसको फिबोनाची लगा दो। अभी जितनी भी बड़ी वीक होगी चलेगा, क्योंकि हम यहाँ पर प्राइस स्विंग्स को कंसिडर कर रहे होते, यहाँ पर कैंडल के क्लोजिंग का या फिर बॉडी का कुछ भी काम नहीं बन रहा होता है, इसी वजह से पूरा स्विंग यहाँ पर रहना है। बहुत लोग ये भी बोलते हैं कि यहाँ पर हमें लाइन चार्ट पे शिफ्ट होना है, देन यहाँ पर फिबोनाची लगाना है। यस, ये काम करता है, बट इतना इफेक्टिवली काम नहीं करता जितना हम डायरेक्टली यहाँ पर प्राइस स्विंग्स को लगा दे। इसी वजह से अगर प्राइस कहीं पर बड़े विक्स लगा रहा हो, आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर भी प्राइस ने बड़े विक्स लगाए, तो इस वाले कंडीशन में भी हमें पूरा एकदम बॉटम से लेके टॉप तक फिबोनाची लगाना है। हमें यहाँ पर बॉडी कंसिडर नहीं करना है या फिर क्लोजिंग कंसिडर नहीं करना है, पूरा एकदम जो भी प्रीवियस स्विंग लो से प्रीवियस स्विंग हाई या फिर प्रीवियस स्विंग हाई से प्रीवियस स्विंग लो, पूरा यहाँ पर स्विंग को कंसीडर करना है, सिर्फ बॉडी या फिर क्लोजिंग को कंसीडर नहीं करना है, ठीक है। तो यही तीन बेसिक क्वेश्चंस थे। होप आपको ये पूरे क्वेश्चंस क्लियर हो चुके होंगे, डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। अगर कुछ और भी डाउट्स होंगे फिबोनाची रिलेटेड तो वो मुझे आप कमेंट्स में पूछ सकते हो। आगे आने वाले वीडियोस में जरूर मैं उसे सॉल्व करने का ट्राई करूंगा। और अगर ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ टेलीग्राम के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.